दोस्तो आज हम आपको हमारे 36 गड़ के एक ऐसे राजनिता के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपने राजनितिक जीवन में कई मुकाम हासिल किये लेगिन एक नकसली हमले में उनकी मौत हो गई और उनका सियासी सफर अधूरा रहे गया आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 36 गड़ कॉंग्रेस के दिगज नेताओं में शुमार रहे स्वरगिये नंद कुमार पटेल की कहानी नंद कुमार पटेल का जन्म 8 नवंबर 1953 को हुआ था उनका विवाह नीला से हुआ था उनसे उनके दो बेटे और दो बेटियां उत्पन हुई इसमें दिनेश पटेल, सरुजनी पटेल, शशीकला पटेल और उमेश पटेल शामिल हैं सभी बेटे बेटियों की शादिया हो चुकी है बेटे दिनेश पटेल जो की उनके साथ ही साल 2013 के नकसली हमले में मारे गए उनकी मृत्यू से महज दो साल पहले ही शादी हुई थी नंद कुमार पटेल ने अपने राजनितिक सफर की शुरुबात साल 1989 में सरपंच की रूप में की थी वो प्रखंड विकास समिती राइगण के सदस से चुने गए थे पहली बार 5 मार्च 1990 को पटेल विधायक चुने गए इसके बाद 1990, 1993, 1998, 2003 और 2008 में वो विधायक बने और 1998 में मंत्री रहे अप्रेल 2011 में उन्हें कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्ष की रूप में चुना गया था नंद कुमार पटेल मध्यप्रदेश विधान सभा की पुस्तकाले समिती के अप्रेल 1994 में अध्यक्ष बने मार्च 1998 से दिसंबर 1998 तक उन्होंने मध्यप्रदेश में ग्रह राजमंत्री की रूप में काम किया दिसंबर 1998 से अक्टूबर 2000 तक दिग्वजय सिंग के साथ मध्यप्रदेश में ग्रह और विमानन विभाग के कैबिनेट मंत्री रहे 12 नवंबर 2000 को 36 गड़ में राजमंत्री की रूप में शपत ली इसके बाद 2003 तक ग्रह, जेल, परिवहन, कैबिरेट मंत्री रहे 2009 से 2011 तक 36 गड़ लोक लेका समीती के अध्यक्ष रहे साल 2013 के जून में बस्तर की जीरम घाटी में नकसलियों ने घात लगाकर हमला किया था इसमें कॉंग्रेस के शीर्श पंक्टी के नेता शहीद हो गए कॉंग्रेसियों के काफिले पर हमले के बाद नकसलियों ने ततकालीन प्रदेश अध्यक्ष रंदकुमार पटेल और उनके बेटे दिनेश पटेल को अगवा कर लिया नकसलियों ने प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष नंदकुमार पटेल और उनके बेटे दिनेश पटेल को भी मार डाला जीरम हमले के बाद नकसली दोनों को जंगल ले गए थे थोड़ी दूर ले जाकर दोनों के सिर में कोली मार दी दिनेश की सिर पर टंग्या से भी प्रहार किया था उस समय ग्रहम अंत्राले के सूत्रों ने बताया था कि हमले का असल टार्गेट नंदकुमार पटेल ही थे और इस तरह से नंदकुमार पटेल अपने राजनितिक करियर को बीच में ही छोड़ कर आधे सफर से रुकसत हो गए उन दिनों उनके बेटे उमेश पटेल बैंगलोर में एक सौट्वेर कमपनी में नौकरी करते थे राहुल गांधी ने ही इस दुख से आहत उमेश को उसी साल के विधानसफा चुनाव लड़ने के लिए प्रिरित किया था उमेश ने अपने पिता की विरासत को बरकरार रखने के लिए चुनाव लड़ा 2013 के विधानसभा चुनाव में उमेश भाजपा के जवाहर नायक को करीब 40,000 वोटों से हरा कर पहली बार विधायक बने थे फिर 2018 में भी इसी सीड से BJP में शामिल उनके प्रतिदवन्दी ओपी चौधरी को हरा कर दोबारा विधानसभा पहुँचे और आज तक अपने पिता की विरासत को बरकरार रखे हुए है तो इस तरह से अपने पिता की मौत के बाद आज भी उमेश पटेल ने अपनी विरासत संभाल कर रखी है वैसे क्या अगले विधासवा चिनौम में भी नंदकुमार पटेल की ये विरासत वो संभाल पाएंगे उमेश पटेल की और उपलमधियों के बारे में भी यदि आप जानना चाहते हैं तो अपनी बात हम तक कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर पहुचाएं बने रहिए फोर्थाई न्यूस के साथ नमस्कार